आया रोजा रखो जी, नेकी से अबू झोली भरो जी, छोड़ो ना बीमारी का बहाना करके तौबा करो।
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel, it's me Wajiha Zehra. आप सबको बहुत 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 ramzan mubarek. अपनी दुआओं में मुझे भी ज़रूर याद रखिएगा। तो आज का हमारा टॉपिक है रमज़ान। पता नहीं लोग नेट पे से रमज़ान क्यों लिखते हैं। खैर, रमज़ान लिटरली मेरा फेवरेट महीना है पूरे साल का। मुझे पूरे साल ना रमज़ान का इंतज़ार रहता है, क्योंकि इस मंथ में एक प्रॉपर रूटीन बन जाती है और इस महीने में बरकत भी बहुत ज़्यादा होती है। रमज़ान में माहौल ना बिल्कुल बदल सा जाता है, यानी आम दिनों का माहौल और रमज़ान का माहौल ना बिल्कुल अलग सही होता है, पता नहीं क्यों। खैर, आज है चांद रात, अभी तक कोई न्यूज़ नहीं सुनी कि चांद दिखा या नहीं दिखा, कल पहला रोज़ा होगा या नहीं होगा। खैर, आज की रात बोला जाने वाला सब एक बहुत ही पुराना और एक लैम जोक है। जब हम किसी से पूछते हैं कि यार चांद दिखा और वह आगे से बोले मैं छत पे गया ही नहीं तो चांद कैसे दिखेगा, तब दिल में बस एक ही बात बोलने को दिल करती है कि गिरहन की शक्ल वाले चल बाग यहाँ से आए बड़े चांद बनने वाले। खैर, अक्सर लोग रमज़ान में sehri तक जागते हैं और अक्सर मज़े से सो जाते हैं। I am dead type के अगर मैं sehri तक sehri तक सो जाऊँ और फिर मैं sehri में जागूँ तो मुझे कुछ भी खाने का दिल नहीं करता, इसलिए I prefer कि मैं sehri तक जागूँ, लेकिन मैं जाग नहीं सकती हूँ क्योंकि मुझे यूनिवर्सिटी जाना होता है और अगर मैं sehri तक जागूँगी तो मुझे सारा दिन क्लास में नींद आती रहेगी। फिर आते हैं लेजेंड्स जो कि sehri करते ही नहीं, sehri करने के लिए उठते ही नहीं, ऐसे ही रोज़ा रखते हैं। ये बहुत बुरी आदत है वैसे, क्योंकि एक तो हेल्थ का इशू हो जाता है, कमज़ोरी हो जाती है, और दूसरा ये कि sehri करने वाले पे अल्लाह रहमत भेजता है और फरिश्ते sehri खाने वालों के लिए दुआएं मग़फ़िरत करते हैं। और फिर sehri करने के बाद कुछ लोग इतना पानी पीते इतना पानी पीते कि उनके पेट में पानी नहीं बल्कि पानी में थोड़ा सा पेट रह जाता है। खैर, फिर sehri करके सब सो जाते और सुबह उठकर सब अपने रूटीन के कामों में लग जाते। फिर आते हैं कुछ लोग जो कि रोज़ा रख कर करते हैं हम पे एहसान, वो रोज़ा रख कर सारा दिन अपना गुस्सा हम गरीबों पे उतारते, जैसे कि उन्होंने रोज़ा रख के कोई एहसान किया। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो कि रोज़ा रख के सारा दिन सो जाते और मज़े से फिर शाम को उठ के iftari कर लेते, सबसे ज़्यादा मज़े उन्हीं के। और कभी जब रोज़ा बहुत ज़्यादा लगा हो तो सबसे ज़्यादा गुस्सा तब आता है जब कोई आके पूछे कि रोज़ा रखा है और हम कहें हाँ रखा है, और वो पूछे कहाँ रखा है। भाई ये भी कोई सवाल है पूछने वाला, कहाँ रखा है, हद होती है किसी चीज़ की। फिर आते iftari, iftari का time. Shout out to all the girls, अम्मियाँ, बहनें, लड़कियाँ, जितनी भी लड़कियाँ हैं जो इतनी गर्मी में बैठ के iftari बनाती है। रमज़ान में ना बहुत सारी लड़कियों के हाथ पीले हो जाते हैं, मेहंदी से नहीं बल्कि पकौड़े बनाते बनाते। इफ्तार बनाने से डर नहीं लगता साहब, इफ्तार के बाद बर्तन धोने से लगता है। रमज़ान में इतने सारे बर्तन धोने पड़ते हैं ना iftari के बाद की बस हालत ही ख़राब हो जाती है।
खैर, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो इफ्तार को इफ्तार नहीं बल्कि वलीमा समझ के खाते, और फिर जो उनकी हालत होती है ना वो वाकई में देखने वाली होती है। और रमज़ान में क्या होता है, पूरा दिन बेशक चिल गुजरे, लेकिन अजान से बीस मिनट पहले जो भूख लगती है ना उसका तो कोई मुकाबला ही नहीं, और पाँच मिनट पहले जो हालत ख़राब होती है वो तो बस। sehri के बर्तन धो ले तो इफ्तार की तैयारी, बस ऐसी ही गुजर रही है ज़िंदगी हमारी। रमज़ान में हमारा रूटीन कुछ ऐसा ही होता है। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। I hope you like the video. अगर आप लोगों की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और मुझे अपनी दुआओं में बहुत ज़्यादा याद रखना। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।